कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आज हम क्लास थर्ड का चैप्टर पढ़ेंगे वचन। वचन की परिभाषा, जिस संज्ञा शब्द से एक या अनेक होने का बोध हो उसे वचन कहते हैं। यानी कि जिससे हमें पता चले कि जो भी वस्तु है एक है या अनेक। ठीक है? वचन के भेद। वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन, एक संख्या का बोध कराने वाले सभी संज्ञा शब्द एक वचन कहलाते हैं, जैसे तारा, तितली, लता, पंख आदि। ठीक है, बहुवचन क्या होते हैं? एक से अधिक संख्या का बोध कराने वाले सभी संज्ञा शब्द बहुवचन कहलाते हैं, जैसे तारे, तितलियां, लताएं, पंखे आदि। ठीक है, अब थोड़े से एक वचन और बहुवचन पढ़ लेते हैं। घोड़ा, घोड़े, घड़ी, घड़ियां, पौधा, पौधे, वस्तु, वस्तुएं, कुर्सी, कुर्सियां, रोटी, रोटियां, नदी, नदियां, गुब्बारा, गुब्बारे, भैंस, भैंसे, मिठाई, मिठाइयाँ। क्लियर हो गया यहाँ तक आपको? आगे पढ़ते हैं। अब हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। सही उत्तर के आगे सही का चिन्ह लगाइए। संज्ञा शब्दों की संख्या बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? गिनती, एक वचन, बहुवचन या वचन। तो आंसर is वचन। घड़ी शब्द का बहुवचन क्या होगा? घड़ियां, घड़िए, घड़ों, घड़िए, घड़ियां। पत्तियां शब्द का एक वचन क्या होगा? पत्तियां, पत्तियों, पत्ती, पत्तों। तो आंसर is पत्ती। माला शब्द का उचित बहुवचन है माले, मालाएं, मालाई, मालो। तो आंसर is मालाएं। क्या है आंसर? मालाएं। निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्दों का वचन बदलकर वाक्य फिर से लिखिए। फूल पर तितली बैठी है, तो यहाँ पे फूल के नीचे अंडरलाइन है, तितली के नीचे अंडरलाइन है, तो इनका बहु इनका वचन बदलना आपको। फूलों पर तितलियां बैठी हैं। गाय घास खा रही है, गायें घास खा रही हैं। नानी ने कहानी सुनाई, नानी ने कहानियां सुनाई। कमरे में कुर्सी रख दो, कमरे में कुर्सियां रख दो। I hope आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसको आप अच्छे से रीड करके लर्न करना। And stay home, stay safe. Okay, bye.